Hello friends, welcome to Surtidesigner. तो फ्रेंड्स, इस ब्लाउज़ की कटिंग हमने कर ली है और अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच करना है। तो जो हमारा मेन फैब्रिक है, नेट फैब्रिक, उसको रॉन्ग साइड पर रखना है, यानी उल्टे साइड पर। उसके ऊपर सेंटून फैब्रिक रखेंगे, वो भी हम उल्टे साइड पर ही रखेंगे और उसके ऊपर रखना है हमें लाइनिंग फैब्रिक। और सभी साइड से इसको स्टिच कर लेना है। साइड का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट करेंगे। दूसरा पार्ट भी स्टिच कर लिया है और अब हम यहाँ पे नेक को कट करेंगे। तो नेक की जो विड्थ है वो हम फोर इंच रखेंगे और नेक की जो लेंथ है वो थ्री पॉइंट फाइव इंच रखनी है। एक बॉक्स बनाकर राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अब यहाँ पर हमें एक नेक की लेंथ और लेनी है सिक्स इंच की और आर्मोल की साइड पर फोर इंच पे मार्किंग करेंगे और हमें यहाँ पर दोनों को मिलाते हुए शेप ड्रॉ कर लेना है। शेप ड्रॉ कर लिया और इसे हम कट करेंगे। शेप ड्रॉ कर लिया, पेपर पेस्टिंग पर भी इसे हमें कट कर लेना है और ये जो पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से पेस्ट करेंगे। तो देखिए पेस्ट कर लिया। अब ये जो सेंटून फैब्रिक है उसको राइट साइड पर रखना है। उसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और नेक को स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया, पूरे ही नेक पर कट लगाना है और अब नेक को स्टिच कर लेना है। बाकी साइड से भी स्टिच करके इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक हमको कट करना है। तो देखिए साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक भी हमने कट कर लिया है। अब हमें इसके ऊपर इसको राइट साइड पर रखना है और इसके ऊपर हम नेट फैब्रिक रखेंगे और इसे सभी साइड से हम स्टिच करेंगे। तो देखिए सभी साइड से स्टिच किया, एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया। अब इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और जो हमने लाइनिंग फैब्रिक का नेक को कट किया था वो हमें इसके ऊपर रखते हुए उसे कट कर लेना है।
साइड से भी कट कर लेना है। अब हमें यहाँ पे नेक पर क्रॉस में पट्टी कट करनी है उसको। तो यहाँ पे सेंटून फैब्रिक की पट्टी कट की है और डबल करते हुए स्टिच कर लेना है नेक पर। नेक पर स्टिच किया, पूरे ही नेक पर कट लगाएंगे। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है और अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो देखिए नेक को स्टिच कर लिया है। अब प्रिंसेस कट वाले पार्ट को हम स्टिच करेंगे। दूसरा पार्ट भी स्टिच करना है। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए, नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे। पट्टी की जो विड्थ है हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है और इसे अंदर के साइड फोल्ड करते हुए हम स्टिच करेंगे इस तरीके से। तो पट्टी लगकर भी हमारी कंप्लीट हो गई है। और आर्महोल के साइड पर हमें 0.75 इंच की गोलाई देनी है। तो देखिए गोलाई दे दी है हमने इसकी। अब बैक पार्ट की नेक की विड्थ हम 4 इंच रखेंगे आई हुक की पट्टी को छोड़ते हुए। नेक की लेंथ हमें 3 इंच रखनी है। अब यहाँ पर नेक की जो लेंथ है वो लेनी है हमें, तो हम 11.5 इंच ले रहे हैं। एक बॉक्स बनाकर इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस नेक की जो कटिंग थी, मार्किंग थी, वो थोड़ी सी स्किप हो गई है। तो आप जब स्टिच करेंगे तब आप देख सकते हैं कि किस टाइप से हमने उसको कट किया था। तो इस पर हमने नेक पर पेपर पेस्टिंग को यूज़ किया और इसको कट लगाकर पलट देना है। और बाकी साइड से भी स्टिच करके इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया है हमने। अब देखिए ये हमारा नेट फैब्रिक है, इसको हम इसके ऊपर से स्टिच करेंगे। स्टिच कर लिया है सभी साइड से। अब यहाँ पर ये देखिए हमने जो लाइनिंग फैब्रिक है उसको हमने इस तरीके से कट किया था डिज़ाइन को। तो 3 इंच का जो नेक था वो हमने राउंड शेप में कट किया और फिर नीचे बाकी जो जगह बची थी उसमें हमने यहाँ पर लीफ शेप दिया है इसमें। और इसकी जो विड्थ रखी थी वो हमने 1.5 इंच की रखी थी। और इस तरीके से इसे कट कर लेना है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। और अब नेक पर भी हमें क्रॉस में पट्टी कट कर लेना है सेंटून फैब्रिक की और डबल करते हुए नेक पर हम स्टिच करेंगे।
तो जैसा जैसा हमने सेप दिया है वैसे ही हमें स्टिच कर लेना है। और इसको इस तरह से पलटते हुए एक स्टिच और करेंगे हम साइड से। ये देखिए इस तरह से हमने इसे स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हमने ये पट्टी ली है, एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है क्योंकि यहाँ पर हम डोरी बनाएंगे ऊपर के साइड लगाने के लिए, तो छोटी ही डोरी हमें बनानी है। और सुई धागे की मदद से हमें इसे पलट लेना है। ये देखिए इस तरह से पलट लिया इसको। और अब इसको हमें डेढ़ इंच का लेना है, डेढ़ इंच का या आप टू इंच का भी ले सकते हैं। और इस तरीके से फोल्ड किया और इसे हमें यहाँ पर स्टिच कर लेना है। तो देखिए अब यहाँ पर हमने ये फ्रिल ली है, फ्रिल की जो विड्थ थी वो हमने ढाई इंच ली है और सिर्फ हम इसे एक बार ही फोल्ड करते हुए पूरा स्टिच करेंगे। तो देखिए स्टिच कर लेना है पूरा। और अब इसमें हमें छोटी-छोटी प्लेट्स डाल लेनी है। तो ये जो फ्रिल है वो हमें नीचे के साइड लगानी है हमारी वेस्ट में और स्लीव्स में। तो जितना फैब्रिक हमारे पास बचा था उतने सभी की हमने यहाँ पर फ्रिल को लगाकर कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हमने फ्रिल को लगा बना लिया है। अभी हमारी स्लीव्स है तो स्लीव्स में भी हमें यहाँ पर लगा लेना है नीचे के साइड। और जो फिटिंग वाली साइड है उसको हमने प्लेन ही रखा है, तो टू इंच आपको प्लेन रखना है। बाकी में हमने फ्रिल को स्टिच किया, एक स्टिच हम इसके ऊपर से कर लेंगे।
तो देखिए स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर आ, हमने जो बैक पार्ट है उसमें टक्स नहीं लगाए थे और आई हुक की पट्टी भी नहीं लगाई है, तो अभी हम वो लगाएंगे। तो इसकी जो लेंथ है टक्स की वो हमने फोर इंच रखी है। नीचे के साइड पट्टी लगा ली है जैसे कि हमने फ्रंट पार्ट में लगाई थी। अब हुक की पट्टी लगा रहे हैं तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच कर लिया। दोनों साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है इसे फोल्ड करने के लिए और एक बार और पूरा अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। तो हुक की पट्टी हमारी कंप्लीट हो गई है और अब हम आई की पट्टी लगाएंगे। तो इसे वेट में हमने 2.5 इंच लिया और एक साइड से इसे फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पर हमने इसे स्टिच किया, इसमें भी हमें दोनों साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है फोल्ड करने के लिए और एक बार और अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर आई की पट्टी भी हमारी कंप्लीट हो गई है। ऊपर के साइड हम एक बटन लगाएंगे और अब हमें शोल्डर को स्टिच कर लेना है। एक स्टिच हम बैक साइड पर करेंगे। तो बैक साइड पर हमने कर ली है और अब हमें स्लीव्स को अटैच कर लेना है। तो स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था उसे हम फ्रंट में स्टिच करेंगे। दूसरे साइड से भी इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। तो स्लीव्स को लगाकर कंप्लीट कर लिया है और अब यहाँ पर सेंटर पर पिनअप करते हुए साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट करना है। blouse को उल्टा करते हुए साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करेंगे। तो स्टिच कर लिया आप सेंटर पर, हमें चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर और यहाँ पर वेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है और हमें स्लीव्स राउंड का हाफ ले लेना है। तो स्लीव्स राउंड था हमारा नाइन इंच, उसका हाफ लेंगे फोर पॉइंट फाइव इंच। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें फिटिंग लगानी है। अब जो फ्रिल बनाई थी उसको हमें यहाँ पर इस तरीके से लगा लेना है। तो यहाँ पर हम आई की पट्टी को छोड़ते हुए लगा रहे हैं और बस नॉर्मली इसी तरीके से स्टिच कर लेना है इसे।
यहाँ से हमें थोड़ा सा फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। तो स्टिच कर लिया, blouse बनकर हमारा कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.